Hello Everyone, Welcome Back to my YouTube channel तो चलिए इस वीडियो में हम लोग Biology का एक स्रीज शरू करते हैं और Biology में देखिए, Biology ये Basic, 一 बेसिक साथ चेप्टर है Basic से Concept है, तो basics हम लोग Biology में करेंगे जैसे पिछली वीडियो में हम लोग Physics and Basics के किये थे तो देखिए आप तयारी कर रहे हैं अगर आप B.S.C. नर्सिंग की तयारी कर रहे हैं इंटरंस एक्जाम की या फिर आप पैरा मेडिकल की इंटरंस एक्जाम की तयारी कर रहे हैं पैरा मेडिकल हो गया या फिर आप फार्मेसी का कहीं आपको इंटरंस एक्जाम देना है फा कराती है आल प्राइबेट और आल गॉर्मेंट कालेज के लिए एक सिंगल इंटरेंस एक्जाम कामन इंटरेंस टेस्ट होता है CET के नाम से होता है CNET के नाम से CNET कामन नर्सिंग इंटरेंस टेस्ट होता है वैसे राजस्थान में होता है एमस में होता है बेसी नर्सिंग के ल देख रहे हैं तो चलिए हम लोग biology के basic से concept एक दम अच्छे से clear करते हैं फैले biology का means क्या होता है यह सब चीजे किसी ना किसी वीडियो में concept के थूरू समझाए गई है अगर आप वीडियो को revise कर रहे होंगे और I hope आप करी रहे होंगे अगर selection लेना है मेरे channel के थूरू तो आप कर रहे होंगे तो देखिए आप introduction biology की बात कर लेते हैं कि biology होती क्या है biology हम पढ़ते तो हैं लेकिन biology का means मतलब पता होना चाहिए biology is the science of living things biology क्या है biology science of living things है जिसमें क्या हम लोग करते हैं biology में क्या करते हैं जीवन जीवित के बारे में जैसे living things जो होते हैं उनके बारे में हम लोग अध्यन करते हैं यह एक ऐसी साइंस है यह एक ऐसा विज्ञान है कि जीवन के बारे में अध्यन करते हैं तो living things living means क्या होता जो जिन्दा रहते हैं दी वर्ड बाइलोजी बाइलोजी वर्ड जो होती है आलसो नोन ऐज साइनस आफ लाइफ एंड लीविंग आर्गनेज तो यह हो जाता है लाइफ का मतलब क्या होता है लाइफ की study करना आगे करिए biology is also known as science of life and living the terminology of first coin दा लेमार्क and terminus ये दिखे ये important हो जाता question पूछता है कि biology term किस scientist ने दिया था किस भग्यानी ने first coin दिया था तो लेमार्क and terminus ने वो किसमें ठारा सो एक में ये दिखे टर्विरिनस आप लेमार्क and terminus याद करके चलिएगा क्योंकि पूछा जाता है term biology due to ये दिख लिजे creditable work Aristotle is known as father of biology अगर father of biology की बात किया जाए तो Aristotle लगाएंगे और अगर term की बात किया जाए तो लेमार्क and terminus लगाएंगे बाइलोजिस्ट डिवाइड इंटो two major branch ये देखे बाटनी का मतलब का होता है बाटनी का means होता है आप plant के बारे में पढ़ाई करेंगे और geology के बारे में आप animals के बारे में पढ़ाई करेंगे ये तो आपको इतना ये तो मालूम होगा नहीं मालूम होगा तो आज तो मालूम करी देंगे करा ही देंगे सभी लोग को तो देखेए बौाटिनी, बौाटिनी का देखे, study या plant प्लाट की study, पौधे की study किस में करते हैं बौतिनी में करते हैं comes under, comes under बौटिनी के अंदर आते हैं it is also known as phytology कहीं पर भी phytology तर्माए तो phyto means होता है p-y-to pelo फाइटो क्या होता है, प्लांट होता है, और लोगी मिन्स क्या होता है, इस्टडी होता है, तो किसका प्लांट की इस्टडी करना, फाइटो लोजी कहलाता है, फाइटो मिन्स क्या होता है, प्लांट होता है, थियो फ्रेस्टरस इज नोन आज फादर आप बाटनी, देखिए लास्ट में मैं question भी कराता हूँ 8-10 question तो मज़ा आएगा तो question यह जो मैं concept trick बता रहा हूँ यह concept trick से सभी question biology में पूछे भी गए हैं तो यह हलके में नमात लीजिये सभी question पूछे गए हैं और ऐसे ही simple question आएंगे simple question अगर पूछ लिया ऐसे पूछ लिएगा कि biology term किस ने दिया था और वहाँ प्याप्षन में अरिस्टोटल भी होगा लैमार को ट्रेविडनस भी होगा बस काफी student अरिस्टोटल लगा देते हैं बस गलत कर देते हैं तो ऐसे simple question पूछा जाता है देख अरिस्टोटल कोई-कोई student अरिस्टोटल बोलते हैं कोई-कोई student अरिस्टोटल बोलते हैं यही को अरिस्टोटल भी बोलते हैं नहीं तो काफी student यह कहेंगे अरिस्टोटल कोन थे तो यही थे अरिस्टोटल बोला जाता है अरिस्टोटल different language हैं तो देखें next में आज फादर आफ जोलोजी फादर आफ जोलोजी कौन है तो अरिस्टोटल या अरस्टु आप बोल सकते हैं आज फाउंडर आफ इंब्रियोलोजी फाउंडर आफ इंब्रियोलोजी भी है यही अरिस्टोटल नेक्स्ट में देखे लाइफ लाइफ क्या है लाइफ क्या है इस Living Beings Are Called, देखिए League Beings, जो Living Beings होते हैं, उनको क्या बोलते हैं? Organism बोलते है, All Living Organism and Non Living Matter, देखिए यहां से देखिए, All Living Organism जो होते हैं and Non Living Matter are made up of some common basic elements, Like जैसे देखिए, यहां पे कहरा All Living Organism and जो Living Organism होते हैं और Non Living Matter होते हैं, वो बने होते हैं. made up of some common basic elements से बने होते हैं जैसे carbon हो गया, hydrogen हो गया, oxygen हो गया और nitrogen हो गया next में देखिए living and non-living both follow the same physical life living and non-living दोनों क्या करते हैं? same physical life follow करते हैं still फिर भी living organism होते हैं जो जीवित प्राणी होते हैं are different from non-living वो non-living से different होते हैं जैसे on the basis of some fundamental characters कुछ living और non-living में कुछ character तो different होते ही हैं क्योंकि देखिए living जो होते हैं living things जो जीवित बस्तुय होती हैं वो act as an organized structure के form में होते हैं capable to perform कर सकते हैं life process देखिए so they are called organized living things जैसे living things उसको बोलते हैं जो organized structure capable perform करते हैं life process में अपने पूरे जीवन काल में वो called organism जैसे atomic and molecular level of organism organization are found in both living and non-living तो वो चीज हो जाएगा बट देखिए आगे चलिए यहां पे both living and non-living बट proto plasmin cellular tissue cellular tissue आरगन जैसे कहते नहीं हैं पहले क्या होता पहले atoms atoms बनते हैं atom से मिलके cell बन जाएगा cell से मिलके क्या बनते हैं cell से आगे क्या लिख लीजिए आरगन सिस्टम लिख लीजिए ऐसे लिख लीजिए cell से cell क्या होती है cell एक छोटा सा टुकड़ा होता है बहुत माइनिट एकदम टिनी एकदम छोटा सा टुकड़ा को cell बोलते हैं देखिए living and non-living बट प्रोटो प्लाजमिंग शेलुडर टीशू आरगन और आरगन सिस्टम लेबल पूरा बन जाता है एक अरगनाईजेशन बन जाता है और ओनली सीन इन लीविंग बिंग एक पूरी शरीर कैसे बनती है फेले से ल फिर टीशू टीशू से क्या बनेगा आरगन आरगन से आरगन सिस्टम आरगन सिस्टम से पूरा होल बाड़ी बन जाता है प्रिजंस आप प्रोटो प्लाजम यह जीव होते हैं उनका क्या मोस्ट करेक्टर होता है तो प्रोटो प्लाजम का पाया जाना प्रोटो प्लाजम क्या होता है आगे भी हम लोग डिसकस कर लेंगे नेक्स्ट में देखिए इट इस दा साइट आफ आल वाइटल अक्टिविटी इंपॉर्टन फार लाइफ scientist का नाम क्या था हक्सले नाम था हक्सले कौन थे हक्सले एक scientist थे अब इन्हों ने क्या बोला कि protoplasm क्या होती है physical basis of life होती है तो ये किस scientist ने कहा था ये हक्सले ने आप लिख सकते हैं question पूछा जाता है question पूछा गया है कि 1863 में एक word लिख लिजिए यही पर मैं लिख दे रहा हूँ आप भी लिख सकते हैं important है ये लिख सकते हैं protoplasm के बारे में है P-R-O-T-O proto P-L-A-S-M protoplasm को क्या कहा है हक्सले साहब ने क्या कहा था यही पर आगे लिख लिख लिजिए कि physical basis of life किसको कहा था प्रोटoplasm को the physical basis of life किसने कहा था हक्सले साहब ने कहा था प्रोटoplasm को क्या कहा था physical basis of life जो प्रोटoplasm होता है physical क्या होता है जीवन का आधार सिला होता है जीवन का आधार सिला कौन है ये किसने कहा था अने कहा था 1866 में कुछ चीजे और देख लेते हैं है यहां biology क्या होती है the science of यहां देखे biology का means क्या होता science of life question एक बार तो पूछा गया था कि science of life क्या है biology का means क्या होता bio means क्या होता planet study करना life होती है study of living things study of living things जीवित बस्तियों का ज्यान करना अध्यन करना क्या कहलाता बाइलो जी इस साइन्स आफ लائफ यह दिखिए यहाँ पर दिया गया है बाइोस मिंस लाइफ होता है, लोगोस मिंस दिसक या फिर स्टडी करना बाइलोजी टर्म बाइलोजी वाज क्वाइंड वाई ये देखिए टर्म किस ने दिया था जाएन बेप्टिस्ट डी लैमार्क या फिर फ्रांसेस और टेरविरनस मैंने बता ही दिया जर्मनी के थे ये तो ये चीज हो गया फिर आप यहां पे बाइलोजी को डिवाइड किया गया था जोलोजी बाइलोजी मैंने बता ही दिया था उसका मतलब बाइलोजी के अंदर प्लांट की डिल करते हैं और जोलोजी के अंदर एनिमल को डिल किया जाता है ये भी बता दिया था बाइलोजी क जिसके अंतरगर डिल किया जाता है माइक्रो इसकोपिक आर्गनिजम को माइक्रो बायलोजी के अंतरगर छोटे छोटे आर्गनिजम माइक्रो इसकोपिक आर्गनिजम जैसे बैक्टिरिया वाइरस यह सबाते हैं माइक्रो बायलोजी के अंतरगर इसका अध्यन करते हैं बैक्टिरिया याद कर लिजिए माइक्रो बायलोजी में बैक्टिरिया का अध्यन करते हैं next में यह देखिए are living beings have some common character कुछ living beings जो होते हैं जीवित जीव जो होते हैं उसके कुछ common character दिये गए हैं तो उसके बारे में कुछ हम लोग जान लेते हैं कि क्या चीज होते हैं इफिनिट, ऑइंड, साइस, जो living things होती हैं जीवित बस्तिवे जो होती हैं उनका shape and size क्या होता एक definite होता है एक fix bubble होती है एक fix shape and size क्यो होते हैं second पे उनका आर्गनाईजेशन के बारे में देख लेते हैं तो आर्गनाईजेशन क्या होता है living organism have simple to complex level of organization type के होते हैं simple से complex level पे some are very कुछ वो vary करते हैं different होते हैं simple up to cellular level कुछ वो very simple होते हैं cellular level पे होते हैं whereas other have कुछ complex organization में होते हैं जैसे tissue हो गया आरगन हो गया और आरगन सिस्टम हो गया सेलूलर इस्ट्रक्चर की बाद थार्ड पॉइंट में किया गया है सेलूलर इस्ट्रक्चर क्या है इब्री आरगनीज परते एक आरगनीज परते एक जीव जो है इज मेड अफ हाफ टिनी एक छोटे से, टिनी मिन्स छोटा सा structural unit से मिलके बनेते हैं जिसको cell बोला जाता है cellular structure क्या होता cell छोटे छोटे cell मिलके ही तो cellular पूरा structure cell का बन जाती है cell ही छोटे छोटे cell मिलके tissue में tissue से organ, organ से पूरा organ system organ system से पूरा whole body बन जाती है body की, यह दीखे protoplasm, मैंने जो बात कर रहा था ना कि protoplasm होता क्या है तो इसके बारे में देखी यह fourth point दिया गया है protoplasm, एक बार तो question यह पूछा गया था कि protoplasm मान लीजिए यह cell है, अब यह cell के अंदर protoplasm क्या है, एक तरहल पदार था यह क्या होता, cytoplasm यह किसके अंदर गदाता है protoplasm के अंदर तो यह आते हैं, अब यहां से देखिए protoplasm, all living cell have semi-fluid cald semi-fluid cald, semi-fluid मतलब एकदम ऐसा पानी जैसा ही नहीं होता semi-fluid होता है, तो cald protoplasm, cald protoplasm कहा जाता है, living things, living जो cell होते हैं, hive उसमें होता है semi-fluid होता है, semi-fluid क्या होता है, semi-fluid को ही protoplasm कहा जाता है it is a complex colloidal यह एक complex colloidal system where all vital activities take place, यह क्या करते हैं colloidal system होता है, जो vital activities के लिए important होते हैं metabolism के बारे में देख लीजी यह सब important body के बारे में बताई जा रहे हैं, यहां से questions simple बनते हैं, यह फिर आपको बेसिक को develop करते हैं, यह देखें metabolism क्या है, metabolism एक स्रीज आप biochemical reaction है, बायोकेमिकल reaction है, जो सरीर में चलती है going on is cell for life is called metabolism, अलग अलग होती है, cell में चलती है, तभी तो energy मिलती है glycogenesis हो गया, glyconeogenesis, काफी biochemical reaction चलती है, जो enzyme भी help करते हैं, metabolism उसी को कहते हैं, तभी तो जो food खाते हैं food से energy मिलती है, metabolism ही क्रिया होती है, वहाँ पे सरीर में उस सभी चीजों की बात हो रही है growth and development, six point देख लिए growth and development, all living organism, जो जीवित जीव होते हैं, वो so, क्या उसमें होता है growth in their size, उनमें growth होता है, growth मतलब होगा लेकिन उनके size में growth होगा, the development development कहा होगा, in series of change during the life cycle of organism, उनके life cycle में changes आएंगे, तो development होगा, तो growth and development किसमें होता है, living organism में, ना कि non-living organism में, तो आगे चलिए कुछ चीज़ें अभी और भी clear कर लेंगे, growth and development के बारे में, आगे और पढ़ेंगे, चीज़ें देखिए, moment क्या होता है, 7th number पर moment देख लीजिए, क्योंकि हम लोग moment भी करते हैं, locomotion भी करते हैं, दोनों करते हैं, अभी moment और locomotion में भी different होना चाहिए, moment और locomotion से भी question पूछे जाते हैं, एकदम basic question, जैसे देखिए, moment क्या है, most of the animal move from one place to another is called locomotion, ये देखिए अगर हम मालेजिए, एक जगा फिर खड़े हुई हैं, अभी या plant का example ले सकते हैं, पौधे का example ले सकते हैं, या हम लोगों का human का example ले सकते हैं, मालेजिए, हम एक जगा खड़े हुए हैं, और सिर्फ अपने हाथ पैर हिला रहे हैं, place को change नहीं कर रहे हैं, जगा नहीं परिवर्तन कर रहे हैं तो उसको क्या कहेंगे, उसका movement कहेंगे लेकिन अगर जगा चेंज कर दिए एक place से दूसरे जगा पे चले गए, तो उसको locomotion बोलते हैं, आगे चली अभी clear होगा, most of the animal move from one place, एक अस्तान से दूसरे अस्तान पे उसको locomotion बोला जाता है, जैसे in plant, plant के case में, plant जो पोधे होते हैं, and fixed animal और कुछ fixed animal भी होते हैं, जैसे sponge हो गया sponge देखे होंगे, या sponge हो गया, moment in scene only in their body, केवल उनके body में movement होता है, body वो अपने हाँ, हाथ पायर हिलाते हैं, जैसे पोधे में क्या होता है, जो टेहनिया होती है डाल होती है, वो सिर्फ हीलती हैं, चलती थोड़ी हैं कि एक अस्तान से दूसरे अस्तान पे चली जाएंगी body part, जैसे bending of root, जैसे देखिए root जो जड़ होते हो, bend कर जाते हैं पौधों में, and suit, जो suit तना जो होता है, वो क्या कर ले जाते हैं, वो भी bend करते हैं, in response to gravity, gravity की तरफ जुग जाते हैं करती की तरफ, and light की तरफ जहां, जिधर से light आती है, उधर मूड़ जाते हैं तो opening आप बढ़ भी open हो जाते हैं, and the example आप किसके, movement के example हैं, तो आप locomotion और movement के definition तो समझ गए होंगे नहीं समझ गए होंगे, तो लिख लीजिए समझ जाएंगे, वो इसे समझ गए होंगे, इतना तो, हाई ही, कुछ दिमाग अगर आप online पढ़ रहे हैं next में, art number पे आए, response and stimuli, response क्या होता है, stimuli क्या होते हैं जो living, जिवजन तो होते हैं, वो तो कुछ response करते हैं, कुछ उनके अंदर stimuli तो होती है, visible changes in an arganese produce, idea, result of stimuli is called response, जैसे देखिए visible changes, जैसे हम लोग को कुछ चीज़े देखता है, देखते हैं, तो changes in arganese, तो कुछ changes होती हैं उसका result, हम कुछ stimuli उत्पन करते हैं, तो उसी को response बोलते हैं कोई माली, जिए हैं में टच करें, तो पहले हम metabolism from the body excretion जैसे देखिए, जब हम लोग food food खाते हैं, खाना खाते हैं, तो क्या करते हैं उससे हम लोग during metabolism होती है, energy मिलती है, लेकिन कुछ based product भी निकलते हैं जैसे urine निकल गया, फिर उसके बार stool pass out हो जाते हैं, sweating काफी excretion product होते हैं next में respiration देखिए 10 point respiration भी देख लीजिए all living ironies are used, सभी living ironies जो जिन्दे, जो जीव होते हैं वो क्या करते हैं, use करते हैं oxygen, क्यों करते हैं, respiration में क्यों करते हैं, oxidation आप food food का oxidize करने के लिए to obtain energy, कौन सी energy ATP farm में, adenosine triphosphate ATP के farm में, and gives out carbon dioxide और फिर उसके बाद जब हम respiration करते हैं तो oxygen ले रहे होते हैं oxygen environment से, लेकिन क्या छोड़ते हैं, CO2 भी छोड़ते हैं यह जो जारिली गैस मानके चलिए CO2 होती है, तो इसको छोड़ते हैं environment में, फिर environment में CO2 कहां जाता है, CO2 जाता है कुछ organism लेते हैं, जो photosynthesis करते हैं, फिर में oxygen दे देते हैं, अब plant करते हैं photosynthesis, sun लेते हैं, सुर्यूर जासे और CO2 environment से लेके फिर वो oxygen दे देते हैं इसी परकास से चलता रहता है, जी मने आपन nutrition देखिए, living orange obtained food from environment, get energy, growth and repair के लिए nutrition, हम लोग food क्यों लेते हैं वाई, living orange क्यों food काता है क्यों भोजन काता है, क्योंकि वह environment से food भोजन लेता रहता है energy environment से लेगा और food लेगा, और वो growth and repair के लिए, उनके tissue cell repair होते हैं, बड़े होते हैं, तो वो सब में हो जाएगा, reproduction 12th number reproduction की बात कर लेते हैं reproduction क्यों आदमी, क्यों living जीव करते हैं, every organism परते हैं, organism produce offspring, मतलब क्या होता है, संतान produce करता है, like अपने समान itself to maintain the continuity of life, अपने जीवन को बढ़ाने के लिए कहतनी अपने बंसेश को बढ़ाने के लिए reproduction करता है, next में genetic continuity देख लिए, genetic continuity भी maintain करता है, क्यों करता है, all living organism have heritable genetic material, जैसे like DNA को पास करता है, who is processed from one generation to next, one generation से next generation reproduce करता है, तो genetic material को पास करता है, एक generation से other generation, homeostasis देख लिजे, ये सब चीजे बताई गई हैं, जब आप वीडियो को रिवाज कर रहे होंगे, तो आपको मिल रहा होगा, सभी वर्ड, ये सभी वर्ड, ऐसा कोई वर्ड नहीं है, जो आपको पले लिस्ट में जो वीडियो एड की गई होंगे, सब मिल रहे होंगे, जो रिवाज करने हैं, उनको बेंफिट तो 100% मिलेगा, नहीं रिवाज करने हैं, जनौरी के बाद आपको जनौरी चल जाएगा, फिर उसके बाद फरोरी, उतने समय में आपको दो महिने में टोटल वीडियो आपको 700 वीडियो रिवाज करने हैं, एक दिन में 8-10 वीडियो रिवाज करिये, टोटल कम्पलीट करिये, जाइए प्लेइलिस्ट फालू करिये, अभी दिखा देंगे प्लेइलिस्ट कहां मिलती है, होमियो स्टेटिस समझ गए, होमियो स्टेटिस का मीन्स होता है, लीविंग आर्गनिजिम जो कीप देमसेल्फ स्टेबल बाइ मेंटेनिंग दियर इंटरनल कंडिशन, जो अपनी बाड़ी का इंटरनल कंडिशन, जो होता है टंपरेचर को मेंटेन करते हैं, वो ही होमियो स्टेटिस कहलाते हैं, जैसे हम लोग का बाड़ी टंपरेचर 37 डिग्री संटीग्रेट होता है, अगर फारेन हाइट में बात करेंगे, तो 98.6 स्टेटिस की बात करेंगे, तो 37 डिग्री होता है, अब ऐसा नहीं कि हम परवती एरिया में चले जाएंगे, ठंडी परदेशों में चले जाएंगे, तो हम लेका बाड़ी टंपरेचर जो थर्मामीटर से नापा जाएगा, तो ऐसा नहीं है कि वो डाउन हो जाएगा, वो होमियो स्टेटिस होता है, मेंटेन करता है, अब टंपरेचर, तो ये लिविंग आर्णी, हम लोग के अंदर ये चमता होती है, सेल का होता है, ये देखिए, सेल के बारे में, सेल एक छोटा सा स्ट्रक्चर होता है, यूनिट आफ लाइफ, स्टेडी आफ सेल उसको क्या बोलते हैं, साइटोलोजी, काफी बार तो डारेक्ट कोश्चन पूछ लिया जाता है, कि unit of life, study of cell को क्या कहा जाता है, cytology कहा जाता है, cell क्या है, cell is the basic structural and functional unit of life, ऐसे भी question पूछ लिया जाता है, structural and functional unit of life, किसको बोला जाता है, cell को बोला जाता है, basic structural and functional unit of life, cell होती है, each and every organism each परतेक आर्वनिज्म फ्राम दा यह दिखें टिनियस्ट मतलब सबसे छोटी to the largest are made up of cell छोटा छोटा सेल मिलके एक भारी चीज़ बना लेते हैं देखें हैंस इस कारण we can say that cell is the building इसी कारण cell को क्या कहा जाता है building block कहा जाता है body का building block किसको कहा जाता है cell को कहा जाता है question पूछा जा सकता है building block of the body किसको कहा जाता है cell को कहा जाता है question लिख लिजिएगा some of the organism कुछ organism made up आप बने होते हैं एक single cell से कुछ organism ऐसे होते हैं जो single cell से बने होते हैं उसको unicellular बोलते हैं से वाइरस हो गया कुछ अधर होते हैं जो बने होते हैं आफ मेनी सेल से डिफिरेंट से बने होते हैं उनको क्या बोलते हैं मल्टि सेलूलर आर्गनिज मने होते हैं जैसे हम लोग हैं नेक्स्ट में देखिए इनिसेलूलर आर्गनिज ये देखिए इनिसेलूलर किसको बोलते हैं जो एक सेल से बने होते हैं आर्गनिज परफार्म ए लाइक लाइक प्रोसेस अपने लाइक प्रोसेस में इंसाइट सिं single single gallon letter lecro מס responds on working आप Мыद के मुठ यह सिम्लर इते हैं तोगेदर हॉफांटीश्य से टीसूबने ने बता है था है। सिंगयर फंसल होते हैं गूरूब वहांब न लेते हैं सैलसे टीसूब न से अर्गन इन हाईयर गूरूफ ए आरगन जो जो यह आरगन मिलके वो क्या बना लेते हैं एक आरगन आरंज इंटू किसमें आरगन सिस्टम बना लेते हैं आरगन सिस्टम से पूरा एक हौल वाड़ी बन जाती है पूरी सरीर बन जाती है इच आरगन सिस्टम कैरी आउट पर्टिकुलर फंसन जो इच परते एक आरगन सिस में all are made up of several type of cell जो basically other than single cell वाले मतलब multiple वाले होते हैं single cell को छोड़ के वो several type of cell के तो बने ही होते हैं next question discovery देख लेते हैं यहां से question तो पूछे जाते हैं हर साल पूछे जाते हैं एक दो question यहां से fix मान के से लिए कि एक दो question आपको मिल जाएंगे यह देखे ना इन 1665 में Robert Hook Robert Hook कौन थे एक scientist एक भैग्यानिक थे Robert Hook आप जब यह honeycomb like एक जैसे देखते नहीं मदू का छत्ता आप देखे होंगे जिसमें क्या निकाले जाते हैं मदू का छत्ता honey जो निकाला जाता है तो honeycomb honeycomb means को मिले गए फिर उसमें देखे एक box उनको दिखाई दे रहा था compartment दिखाई दे रहा था उसी को वो cell बोल दिए कि यह cell है next में देखिए तो Robert हो गया living hawk first time saw and describe living cell तो question पूछता है कि living cell एक जिन्दी cell को किसने सबसे पहले describe किया था तो यह देखिए कि first time किसने देखा था सामिंस देखना और describe किया था living cell को तो एक लिखनी ऑन लिखन हा किय था आप जरह भाए कॉम लाई के pattern देखे थे simple microscope में तो cell बोल दिये थे यहां से देखिए यहां से question पूछता है यहां से question ऐसे पूछता है कि यहां देखिए some important discovery कुछ यहां scientist के name दिये गया है कुछ discovery दिया गया है जैसे रावर्ट ब्राउन रावर्ट ब्राउन ने 1831 1831 भी याद करिए direct question पूछता है निकुलेस के खोज किस सन में हुई थी 1831 में किस ने किया था रावर्ट ब्राउन एक scientist थे एक बैग्यानिक थे परकिंजे यह देखिए परकिंजे ने क्या बोला था वो ही चीज़े आ गया ना जो मैंने बताया था कि परकिंजे साहब ने क्या बोला था परकिंजे यह देखिए परकिंजे कहीं पर आया आपका प्रोटो प्लाजम से संबंदित रहेगा परकिंजे ने 1849 में नेमदा semi fluid found inside cell and protoplasm यह देखिए नेम प्रोटो प्लाजम ही दिया था प्रोटो प्लाजम इन्होंने बोला था कि यह term protoplasm living matter of the cell living matter of the cell किसी की cell का living matter क्या होता है semi fluid होता है semi fluid क्या हो गया protoplasm तो नेम दा semi fluid found inside the cell cell के अंदर एक name semi fluid पाये गया उसको प्रोटो प्लाज तो यह परकिंजे साहब ने ही बोला था next में देखिए slide and slide and swan important discovery है slide and swan ये देखिए दोनों है slide and ने क्या क्या slide ने swan तो जो लुजिश्ट थे और swan क्या थे ये plant थे तो slide and क्या बोला all plant are made up of cells सभी जो plants होते हैं सभी पोधे होते हैं वो बने होते हैं किस से cell से ये slide and ने बोला स्वान ने बोला all animals, सभी जो animals होते हैं, वो बने होते हैं कैसे, cell से, तो animal के बारे में स्वान, स्वान मानी हंस, वहीं से आद कर लिजीगा, स्वान क्या था, हंस था, animal ही था, तो वहीं से आप पकड़ लेंगे, यह सब कराई गए, यह सब ट्रिक हजारों बार बताई गए हैं पहले यह जान लिजीए, कि खोज किस ने किया था, तो सिंपर, सिंपर एक साइंटिस्ट थे, 1813 से इस में क्लोरोप्लास्ट का डिस्कवर कर लिए, अब क्लोरोप्लास्ट एक बार कोईशन पूछा गया था, कि क्लोरोप्लास्ट ऐसे पूछा था, फोटो सिंथेटिक लिबोरेटरी यल, ल, ए, ब, ओ, औ, ओ, आ, ट, O, आ, आ, य, ए, स, लेबोरोटिरी, फोटो सिंथेटिक लेबोरेटिरी, जैसे आप पढ़ रहे हैं, इस्टेड़ी करने, उसको लेबोरेटरी बना लिया है, एक परियोग साला बना लिया है, अपना इस्टेडी टेबल एक चट किया है उसी परकार से फोटो सिंथेटिक लेबोरेटरी किसको बोला जाता है क्लोरोप्लास्ट को क्लोरोप्लास्ट में आपको पता होगा कि क्लोरोप्लास्ट में क्या होता है इसी में तो क्या होते हैं क्लोरोफिल होते हैं करेटुनौाइड होता है तो उसमें ग्रेना ह अगर नाम पूछ लिया किस ने दिया तो आप सी बेंडा लगाएंगे लेकिन अगर पूछ लिया डिस्कवर्ड किस ने किया था माइटो कन्रिया को तो आप अल्टमाल लगाएंगे नेक्स्ट में देखिए फेलिस फेंटा हो गया निकलियोलस हो गया इस्टास बर्गर इस्टास निकलियोस इस रिलेटेड टू इनहेरिटेंस आप करेक्टर हो जाएगा नौल रसका इंपॉर्टन्थ हैं नौल आंड रसका के हां साइलेंट होता है ऐसे नहें पढ़ेंगे अनौल आंड रसका इलक्टरान माइक्रोई स्कॉप की डिस्कवरी किये थे रोडुल्फ वर्चो यह भी इंपॉर्टन्थ है अपनी पुरानी से बनी होई होती है बचपन में, कितने में? 1855 में. रुडॉल्फ वर्चो ने बोला था. स्लाइडन औन स्वान, ये देखे स्लाइडन अन स्वान, स्लाइडन क्या थे? क्या थे, बॉटिनिस्ट थे कि जो लो जिस्ट, ये क्या थे? क्या थे, फाइटो, मिन्स प्लांट थे और स्वान क्या थे जो लोजिस्ट थे तो ये दोनों ने क्या किया प्रोब किया that both plant and animal are made up of the cell ये cell से बने होते हैं plant या animal and propose the cell theory और cell theory को propose कर दिये question direct question था cell theory किस ने दिया था तो यही scientist आप याद करिए अब इसमें कुछ point भी दिये थे ये point के बारे में कुछ देख लेते हैं ये swan ने कौन कौन ने दिया था ये देखिए यहाँ पे slide and swan ने तो slide and swan ने बोला every organism are made up of one are mini cell परते एक आर्गनिज्म इबरी जिव परते एक जिव बने होते हैं one या एक एक अधिक cell से each एक cell से बनेंगे तो unicellular एक से अधिक cell से बनेंगे तो multicellular आप बोल देंगे second देखिए second में क्या है each cell is arise from the existing cell इन्हें नहीं बोला था कि पुरानी cell से नई cell बनती है each organism परते एक आर्गनिज्म start their life from one cell परते एक आर्गनिज्म अपनी life को शुरुआत करता है एक single cell से यह भी important बात है virus virus देखिए बिसाड़ जो होते हैं is the exception of cell यह exception है अपवाद है theory यह cell theory का एक अपवाद क्या है virus क्यों अपवाद है that have not reach at cellular level यह cellular level नहीं होते हैं आ cellular होते हैं तब ही तो virus अपवाद है क्योंकि जीव विग्यान बोलता है कि जो सभी जीव हैं जो आर्गनिज्म है वो एक cell से बनते हैं लेकिन यह क्या है आ cellular है कोई cell नहीं इसमें होता है but at living in host लेकिन यह host cell में जो living host cell में यह रहते हैं virus तो इसलिए पुआध है question पूछा जा सकता है direct कौन आ cellular होता है तो virus लगाएंगे कुछ यह question लगाए गया है तो चलिए इन question का जवाब आप देजिए और question का enjoy करिए यह सभी question important है तो अच्छे से देखिए और सही करने की कोसिस करें पूछ आपको comment box में comment करना ही है और सबसे इस्टूडेंट करेंगे 100% करेंगे अगर आप comment नहीं कर रहे है तो चैनल से मेरे नाही तैयारी करें बढ़ ब़ा यही के रहा हूं अगर आप question की जवाब नहीं देते हैं हर question का जवाब नहीं दे रहे हैं कमेंट बॉक्स में नहीं कमेंट कर रहे हैं और कोश्चन पूशा जा रहा है मेहनत की जा रही है मेहनत अंडेट परसेंट में कर रहा हूं चार्स लेकर पांच घंटे तक वीडियो बनाने में मेहनत लग रही है और कोश्चन पूशा जा रहा है वीडियो में कमेंट नहीं करन बाई लोजी टर्म लेमार्क एंड टर्वारिनस ने दिया था फाधर आप बाई लोजी फाधर आप बाई लोजी कौन है यह देखिए अरस्तू अर्श्टोटल इसको बोल सकते हैं बी आपसं आपका करेक्ट हो जाएगा नेक्स्ट में देखिए हूँ इज काल्ड फाधर आप जोलो जी जो जी जी विज्ञान के पिता किसको बोला जाता है फादर आप जोलो जी किसको बोला जाता है आप इस question का जवाब देना है फास्ट आप्सन करेक्ट हो जाएगा सेकेंड अरस्तू डार्बीन हिपोक्रेट्स या थियोफ्रेस्टास 140 question एकदम important question है 140 का option आप question में आप टिक करेंगे question में आप comment करके बताएंगे वीडियो के description box में comment करेंगे कहने का मतलब यह है 141 what is the name of book written by अरस्तू जो अरिस्टोटल साफ साइंटिप्स थे अरस्तू इन्होंने एक book लिखा था एक book अपने नाम में लिखा था कौन सी book लिखा था उस book का नाम बताना है Historia, Naturalis या Systema, Nature या Historia, Animalia तो Historia, Animalia एक book का नेम था जिए इन्होंने लिखा था किसने अरस्तू साबने Father of Botany, Father of Botany जो देखिए बोटनी जो बनस्परत विख्यान के पिता किसको कहा जाता है आरस्तू, Lenius, Theophrastus या Libanag तो Theophrastus को option number C आप correct करेंगे Father of Modern Botany ये भी important question हो जाता है और एकदम गलत करते हैं student Father of Modern Botany पॉस्चर बाउहिन या फिर ये दिखिए बुरुनफेल्स या फिर Theophrastus तो हम तो Theophrastus लगाएंगे आप क्या लगाएंगे आप लगा दीजिए बाउहिन लगा दीजिए तो आप बाउहिन लगाएंगे तो ये ही correct हो जाएगा क्योंकि Modern Botany पूछा जा रहा है तो Theophrastus यहां कापी student लगाते हैं जो कि गलत कर जाते हैं तो आपको बाउहिन लगाना है B-A-U-H-I-N B-A-U-H-I-N B option correct हो जाएगा Who is father of medicine ये question तो सब question सही करते हैं लगबग 10-20 बार लगाया गया है question वेडियो रिवाइज करें Who is father of medicine हिपोक्रेट्स जाईए ना नहीं तो Theophrastus मत लगाईएगा D option correct होगा हिपोक्रेट्स Father of anatomy Father of anatomy किसको बूला जाता है यहां देखिए Father of anatomy Karl Gis, Renny, Discrette या फिर Francis, Vakonka या फिर Andras, Bacelius यही option correct हो जाएगा Andras, Bacelius तो option number D correct हो जाएगा Next who is father of plant physiology Plant physiology की पिता किसको बुला जाता है Plant physiology Plant physiology काफी student कर रहते हैं कि Plant physiology सरक्राई है Plant physiology क्राई गई है आप end game series है ना प्लेलिस्ट में end game series के नाम से एक है end game game series एक क्राई गई है उसमें लग वो 30-35 वीडियो है वो जाके end game series पूरा कंपलेट करें तो यहां देखिए father of plant physiology किसको बुलेंगे हैंस क्रेफ, warberg या फिर हाचिंसन या फिर स्टीफन हैल्स तो स्टीफन हैल्स को बुला जाता है plant physiology के पिता बुला जाता है Next में देखिए book of philosophy geologic एक philosophy geologic एक book की एक किताब का नाम है यह किस ने लिखा था वाज written by किस के दोरा लिखा गया था लैमार्क के दोरा, मेंडल के दोरा, हीगो डीबिरिज के दोरा या हैकल के दोरा तो यह बताईए comment box में आप बताएंगे क्या नहीं बता पाएंगे तो philosophy geologic लैमार्क ने लिखा था तो first option correct कर दीजिए एक ही comment लिखने में हलत खराब हो जाती है काफी student की कुछ student तो reply करते हैं हर एक वीडियो में हर एक question का जवाब देते हैं कुछ student ऐसे हैं जो महारती हैं वो एकदम उनको क्या बोले ना बोले तो बराबर हैं चलो उनके बारे में नहीं बात करते हैं कुछ सरारती element तो हर एक channel पर दिखते हैं सभी जगां दिखते हैं तो उनको ऐसे ही करते हैं और उनका देखेंगे क्या होगा आगे भविस में next में देखिए binomial नामन क्लेचर was introduced by बाइनोमियल नामन क्लेचर किसे ने इंट्रोडिउच किया था यह आपको बताना है लीनियस डॉर्बिन अरिस्टोटल या डी कंडोले ने तो यह important हो जाता है यह question बाइनोमियल नामन क्लेचर किसे ने दिया था तो ऐसे तो आप लगा ही देंगे लेनियस मैं भी लेनियस लगा रहा हूं तो फस्ट आप्सन नी करेक्ट कर रहा हूं जो कि फस्ट आप्सन करेक्ट भी है तो चलिए इसके पहले वीडियो में मैंने बुक्स एक बताई थी कि आपको वो बुक्स परचेज कर लेनी चाहिए थी कल इबिनिंग में रात में वीडियो अप्लोड किया था तो उस जरूर बुक्स आप परचेज करें और वो बुक्स अभी के पास होने चाहिए कोई SI स्टूडन ना हो जो तैयारी कर रहा हो बेसी नर्सिंग पारमेटिकल फार्मेसी और ये बुक नहीं है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो की लिंक बता देंगे आप देख सकते हैं और परचेज कर सकते हैं अगर परचेज करना है तो मेरे आप तो एकार्डिंग वो बुक सब के पास होनी चाहिए खरीदना है तो खरीद लीजिए और बेस्ट वीडियो आपको प्रवाइड करते रहेंगे मैं इनत मैं बेद करी रहा हूं पांच से चे गंटे चार से पांच गंटे वीडियो के लिए और सेल्फ इस्टड़ी कर रहा हूं जो भी ये वीडियो ऐसे नहीं बनती है कि शुरू कि ये शुरू होते चले गए ये वीडियो पहले मने एक दो गंटा पढ़ा हूं ये सब कंटेंट के लिए हैं कंटेंट कलेक्ट किया हूं दो गंटे में तब ये वीडियो बन रही है तो मैं इनत करनी पड़ती है वाई तो वीडियो को से एर करने ज़्यादा से ज़्यादा चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं और अच्छी वीडियो लाते हैं थाइंक्यू